आगत है आपके अपने चनल स्विल साइड विजिट में तो गाइस काफी इंपोर्टन टॉपिक बे बात करने वाला हूँ आज में जो हमारा डिप्लेक्स हाउस होता है यहाँ टू स्टोरी की बिल्डिंग बोलो या घर बोलो तो उसमें जो स्टील यूज़ करेंगे उसका डाया क्या होना चाहिए उस कॉलम जो कॉलम यूज़ करेंगे उसका साइज क्या होना चाहिए और उसमें क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है जब आपको कॉलम प्रोवैड करने है उनमें distance कितना होना चाहिए minimum column कितने provide करने आपने अगर 1000 square feet का घर है वो सब में चीज़ें आपको आज बताने बला हूँ सब basic चीज़ें आपको बताऊंगा जो आपको घर बनाने में काम आएंगे क्योंकि जो कभी कबार क्या होता है आप जो architect hire करते हो वो सिर्फ आपको plan देता है और structure detail नहीं देता है तो इससे follow करके आप उसको घर को easily बना सकते हो तो channel को subscribe कर लो share करो अगर जो वीडियोस आपको पसंद आती है आप share करोगे दूसरों लोगों को भी वो वीडियो पहुंचेगी और उनको भी help होगी ठीक है तो मैं start करता हूँ steel detail for duplex column अगर हमारा 2 story का घर है उसमें हमारा क्या क्या steel प्रवड करना है और कितने मतलब size क्या होगा column का वो इस size किस पर depend करता है जो जो चीज़ें में बताऊंगा न वो चीज़ें ध्यान रखो कि उसी उते size और सरिया depend करेगा वीडियो को पूरा देखना काफी important वीडियो है तो सबसे पहले क्या है हमारा जो column है उसका size होगा हमारा 230 या मतलब 9 इंच बोल लो और 400 मतलब 16 इंच ये हो गया हमारा basic column का size मतलब आप इतने size का column रखोगे perfect है better है हर चीज है अगर उसमें आपको जो steel प्रवाइड करने है घर के लिए वो क्या डाया होना चाहिए 16 डाया का 4 कौने पे आपका 16 डाया का प्रवाइड करने है आपको 1, 2, 3, 4 ये आगया 16 डाया का सरिया मतलब अगर आपका 230 वाई 400 का column है फिर आगया ये दो जो steel है ये वाला ये हमारा आएगा 12 डाया का क्या चार कोने पे कुदना 16 डाया का और 2 हमारा सरी आएगा 12 डाया का ये हो गया हमारा 2 स्टोरी के लिए और इन फ्यूचिन अगर आपको तीसरा फ्लोर नहीं बनाना इस पे तो ये बेस्ट है मतलब इसके उपर तीसरा बनाना बड़े बाई चांस तो ये तीन में सेफटी फैक्टर लेकर चल रहा हूँ कि तीन स्टोरी आपको इस पे बन जाएंगी लेकिन मैं ये ही कहूँगा अगर दो स्टोरी का बनाना है तो आप ये स्टील की डिटेल फालो करो और दूसरी चीज क्या फालो करनी है अगर मैं गहूं जो आपका स्टीरब होगा मतलब ये रिंग होगी जो बार का ये सामने आप देख रहे हो ये आपको कितना 8 mm का प्रोवाइड गरने है क्या होगा हमारा ये चारो सरी होगे ये वह गया हमारे 12 mm की और रिंग होगी हमारी 8 mm की और जो आपको प्रोवाइड गरने है ये रिंग ये रिंग ये रिंग सामने से देख रहे हो आप कॉलम इन तोनों के बीच कितनी स्पेसिंग रखने है 125 mm मतलब 5 इंच आपको जगा देते जाने उपर तक मतलब यहां जितना आपका कॉलम लंबा होगा ठीक है अभी दूसरी चीज आती है जो स्टील की बाद तो स्टील आपको यूज यूज करने है इस कॉलम में जो मैं बता रहा हूँ वो जी यूज होगा आपका FE 500 ही यूज करने है आपको दियान रखना उसी के बेसिस पर भी यह मैंने बताया हूँ FE 500 और कंपनी जैसे मैंने कल का वीडियो डाला था कौन सा बेस्ट कंपनी है तो आप टाटा का ले लो जा जिन्दल का ले लो यह दो सरीया मैं प्रैफर करता हूँ अगर आपको डिप्लेक्स मिनाना है यहां सिंगल स्टोरी बनाओगे तो यही डिटेल देना है इन फ्यूचर आपका एक्स्टेंशन का अगर होगा आप गर को एक्स्टेंट कर सकते ओपर तो यह डिटेल होगी हमारी सब मतलब 230 वाइ 400 का कॉलम सरीया डाया कौन सा यूज करना है स्टील कौन सा यूज करना है अब आयते हैं बात आपको स्पेसिंग कितनी दे देनी है मतलब अगर 1000 स्केर फीट का गर है तो 1000 स्केर फीट में मतलब 7 से 8 कॉलम आपको प्रोवाइट करने है यह दियान डखना क्यों और क्या है अगर मतलब आप स्पेसिंग कम दे रहे हो मतलब कॉलम में कॉलम टॉ कॉलम हजार स्केर फीट में बोल तो आप यहां सरीया 12 का कर सकते हो 6 के 6 बार आप 12 का प्रोवाइट कर दो अगर स्पेसिंग कम है अगर 4 से 5 मेटर रख रहे हो स्पेसिंग तो आपको कौन सा सरीय यूज करना है यही मतलब 4 16 का और 2 12 का यह दियान देना है और जो कॉलम के भी स्पेसिंग होगी चारो तुरब से अगर देखें तो वो मैक्सिम कितनी होने चाहिए 4 से 5 मेटर बाकि आपका स्टक्चर पर डिपेंड करते हैं आप कितना हैवी स्टक्चर मना रहे हो क्या चीज है तो उस पर भी करते हैं लेकिन 5 मेटर से ज़ादा आपको स्पेसिंग कॉलम के अंदर नहीं देनी है अभी बात आते हैं नीचे हम मतलब यह रहा हमारा फुटिंग रहा और यह दो स्टोरी का गर रहा स्टील हो गया हमारा अभी क्या करना है जब स्टील प्रोवाइड करना है आप फुटिंग नीचे प्रोवाइड करोगे तो जो उसका एल होता है मतलब नीचे आपने देखा मोड के ऐसे सर यह डालते है तो यह minimum कितना रखना है आपको 300 mm रखना ही रखना है कोई आपको technical way से नहीं बता रहा है technical way से बताऊंगा तो काफी होता है LD वल्ड देखना पड़ता है तो मैं basic बता रहा हूँ 300 mm आपको रखना ही रखना है मतलब 12 इंच आपको यह provide करना ही करना है यह तियान रखना ठीक है अब भी आता है हमारा steel क्योंकि steel हमारा आता है एक तो लगा लो हमारी जो height होगी इसकी वो 3 meter से जादा होगी मतलब 3 meter का एक floor होगा तो 7-8 meter रख लो 2 मंजील की height तो steel तो इतना लंबा पॉपड़ाइट करें नहीं सकते है गिरेगा यह उसको लगाने में भी दिक्कत होती है तो क्या करते है हम यह पहला मतलब यहां से footing सरीया गया यह पहली स्लैब आ गई यह उपर दूसरी स्लैब कोई अच्छे से प्रॉपर वेसे लैप नहीं देता है यह काफी important चीज आपको लैप देना है 50D के हिसाफ से मतलब यह यहां से लेकर आपका कितना हो नची है वह 100MM मतलों 4 इंच आपको सरीया बांना है रिंग का ठीक है यह basic चीजे थी आपको की जो duplex रहता है उसमें आपको कितने का column और कितने का सरीय प्रॉइड करना है तो 16 और 12 का सरीय प्रॉइड करना है और 9 इंच वै 16 इंच आपका column ray का डिप्लेक्स के लिए तो guys आपको अगर वीडियो पसंद आईजे तो इसको share करो आप बाकी लोगों को पता चलेगा और well icon को दबालो अगर आपने subscribe कर लिए channel, thank you